हाई फिरेंड विल्कम बैक, आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही अच्छा समढ़े स्पेशल स्पेशल फेस्ट पैक सेर कर रहे हूं जो इसके लिए मैंने लिया है खीरे का जूस, घीरे को मैंने ग्रेट कर लिया है, उसके बाद इसका जूस ले लिया है उसके बाद हम ड पावडर ले लिया है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे हाप चमच मुल्दानी मिट्टी जो कि हमारी इसकीन से आयल को सोकता है यह देखिए उसके बाद हम इसमें जितने भी चीज यूज करेंगे वह हमारे इसकीन के लिए बहुत ही बेनिफिसियल होगा और गर्मी में यह हमारे इसकीन को ठंड़क पहुचाएगा इसकीन को काला नहीं होने देगा उसके बाद हम इसमें यूज करेंगे दही दही हमारे इसकीन को ठंड़क भी पहुचाएगा मश्राइज करेगा और हमारे इसकीन के रंगत को भी निखारेगा उसके बाद हम इसमें लेंगे सबसे करेंसे लास्ट जो चीज यह है एलॉवेरा एलॉवेरा स्कीन suddenly को ठंडा था थो फ्रेंस इसमें हम थोड़ी सी टालेंקे और इन सभी को अच्छी तरह मिला ले ना है और हमें थोड़ी देर के लिए रेस्टों के लिए रहने देना हैं जिसे सभी की गुटनिस इसके तो प्रेंस मैंने फेस को वास कर लिया अब इसे लगा के आपको दिखाते हैं आप इसे हाथों की सहाथा से या ब्रश की सहाथा से भी आप इसे अपने फेस पे लगा सकते हैं पूरे फेस पे एक अच्छी मोटी लियर लगा ले उसके बाद आप इसे 20 मिनट युँँ फेस पे लगा राने दे उसके बाद आप ठंडे पानी से इसे ढोले देखेंगे कि आपकी स्कीन गडमी में भी काला नहीं होगा यह बिल्कुल ठंडा ठंडा फेस पैक है जो हमारी स् तो रंगत को भी निखाड़ेगा और यह हमें गडमी में बहुत ही हायदा देता है तो हम मिलते हैं 20 मिनट बाद तो फेस पैक मेरा बिल्कुल सूख चुका है तो इसे अब हमें मैंने ठंडा पानी लिया है इसी से हमें कॉटन की सहता से इसे अच्छी तरह हम पोच लेंगे यह फेस पर गर्मी के लिए बहुत ही अच्छा है इसे आप गर्दन में भी लगाएं तो फ्रेंज यह देखिए मैंने अपना फेस वास कर लिया है देखिए फेस कितना क्लीन और ब्लो कर रहा है आप इसे वीक में तीन बार ज़रूर लगा हैं और यह फेस पैक ज़रूर ट्राइक करें फेस को वास करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा एलो बेरा जेल हो और मस्चराइज हो इलो मेरा हमेरा स्कीन के लिए बहुत ही बेनिफिसियल है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाए टेक केर